आज हम करेंगे घर में ही spa. इसके लिए मैंने दो चम्मच बड़े वाले मेथी दाना भिगो दिए हैं रात को ही। प्योर वाला मैंने शहद ले लिया है और एलोवेरा ले लिया है मैंने तीन डंडन और एक अंडा और एक केला, एक कटोरी और एक छन्नी। इसकी ज़रूरत हमें पड़ेगी। तो हमें पहले तो कर लेना। किसी किसी को तो ऐसा है कि spa क्या है वो पता ही नहीं है। spa मतलब तुम्हारे बालों को प्रोटीन देना। प्रोटीन बहुत ज़रूरी हमारे बालों के लिए। मेथी दाना और प्योर जेल एलोवेरा की मैंने इसके अंदर मिक्सर जार में ऐड कर दी है। आपको भी फिर इस तरह से ऐड करके मिक्सर चला लेना, इस तरह से कोई पेस्ट बना देना है। फिर आप इस छन्नी की मदद से छान ले, क्योंकि ये आप जो पेस्ट बनाई है वो डायरेक्टली आप बालों में डालोगे ना तो आपके बालों में बहुत ज़्यादा ही मेथी दाने का कचरा चिपक जाएगा, जो बहुत ही दिनों तक निकलता नहीं है। तो बस हमें इसका पानी ही चाहिए, वो भी बहुत ही चिकास वाला होता है, बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। फिर हमें एक अंडा चाहिए, पर मुझे अंडे की बदबू नहीं अच्छी लगती, इसलिए मैं अंडा नहीं डालती हूँ। इसकी बदले आप शहद भी डाल सकते हो। फिर मैंने एक केला ले लिया है, इसके अंदर डाल देती हूँ मैं शहद। और अगर आपको अंडे बहुत अच्छा लगता है, उसकी बदबू आपको नहीं लगती तो तो और ज़्यादा बेटर है, आप अंडे का प्रयोग ज़रूर ही करें। मुझे उसकी बदबू सहन नहीं होती, इसलिए मैंने शहद डाला है। मैंने एक पेस्ट बना लिया है, वो भी इसके अंदर ऐड कर देती हूँ और थोड़ा सा शहद और मैं डाल दूँगी। फिर इसका बहुत ही अच्छा सा घोल बना के बालों में अप्लाई करेंगे। अब spa क्या होता है? spa होता है हमारे बालों को प्रोटीन देना। प्रोटीन हमारे बालों में इस तरह से ख़त्म हो जाता है कि बाल जो हमारे रफ हो जाते हैं, हम धूप में जाते हैं और बहुत सारा धुआँ लग जाता है, बहुत दिन तक हम ऑयल करते हैं, हम हमारे बालों की केयर नहीं करते, दो मुँह वाले बाल हो जाते हैं, रफ हो जाते हैं, ड्राई हो जाते हैं, थोड़े बहुत बाल ख़राब हो जाते हैं। वैसे ही मेरे साथ हुआ है। तो मैंने आज घर में ही spa किया है और ये सारी चीज़ें प्रोटीन वाली होती है। हमारे बालों को प्रोटीन बहुत ज़रूरी है। प्रोटीन क्या होता है, घर में खाना खाने से भी प्रोटीन मिलता है, पर वो बात एक अलग होती है जो हमारे बालों में डायरेक्टली अप्लाई होती है। फिर इसको हमें थोड़े-थोड़े से बाल लेकर बहुत ही अच्छे से लगाकर हमारे हाथों की मदद से हमें इसको थोड़ा-सा प्यार से मतलब।
मसाज करनी है। थोड़े थोड़े से बाल ले, थोड़ा सा टाइम लगेगा पर आपके बाल बहुत अच्छे हो जाएँगे। हमें इसको रखना है कम से कम 40 मिनट तक। और याद रहे ये ऑयल वाले बाल नहीं होने चाहिए, सूखे ही बाल होने चाहिए, तभी आपका ये जो spa है वो बहुत ही अच्छे काम करेगा। फिर मैंने इस तरह से सारा ले लिया और मेरा पेस्ट जो है ना वो बहुत ही अच्छा बना था और अंदर से बहुत अच्छी अच्छी सी खुशबू आ रही थी शहद की, केले की, एलोवेरा की, मेथी दाने की, बहुत अच्छी खुशबू। मतलब हमारा पेस्ट बहुत अच्छे बनकर रेडी है। और हमें बालों की केयर करनी चाहिए क्योंकि बाल तो लेडीज़ों का गहना है। हम कहीं भी जाते हैं तो हमारी खूबसूरती तो बालों से ही निखरती है। अगर हमारे बाल अच्छे नहीं रहेंगे ना तो हमारी खूबसूरती नहीं निखरती है। हम ऐसे ही बाल लेके जाएँगे ना फिर भी हमारे बाल बहुत अच्छे लगते हैं। तो जिसके भी बाल ख़राब हो चुके हैं ना, वो बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुके हैं, वो हफ्ते में दो बार करो। जिसके बाल इतने अभी तक थोड़े अच्छे बाल है, जैसे कि बहुत डैमेज नहीं हुआ है, वो पंद्रह दिन में एक बार करो। तो ये करना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। आप करोगे ना तो आपको खुद को लगेगा आपके बालों में बहुत ही अच्छी सी साइन आ जाएगी और बाल आपके बहुत ही अच्छे हो जाएँगे। मैंने सारे बालों का पार्ट अलग-अलग कर दिया है और हाथों की मदद से सारे अप्लाई मैंने अच्छे से कर दी है। और हमें एक बात का अच्छे से ध्यान रखना है कि हमें क्लचर नहीं लगाना बाल में, क्योंकि हम क्लचर लगाएंगे ना तो बाल हमारे टेढ़े-मेढ़े हो जाएंगे। तो जिस तरह से मैं बस ये जेल लगा रही हूँ ना, प्रोटीन लगा रही हूँ, वो प्रोटीन ऐसे ही लगाए रखे और आप जितना ही रिलैक्स करोगे तो तो बहुत ज़्यादा बढ़िया है, आपके बालों में बहुत ज़्यादा असर होगा। और इसको लगा के आप घर का काम भी कर सकते हो, आपकी चॉइस है, आप कुछ भी कैसे भी कर सकते हो। पर रिलैक्सिंग जब आप आराम करोगे ना तब आपको बहुत इसका ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा और आपको पता चलेगा कि आपके बाल कितने सुंदर हो चुके हैं। और फिर आप कोई से भी आपके फेवरेट जो शैम्पू है उससे वॉश कर ले। फिर जब ये 50 मिनट जैसा रुक जाता है, 40-50 मिनट जब, तो एक तपीले में गर्म पानी कर दे, तौलियों को आप गर्म कर लो, क्योंकि हमारे घर में स्टीम नहीं होती है जो पार्लरों में होती है। तो हमको तवाल को कर देना है गरम, पानी में निचोड़ कर हमारे बालों में बांध देना है। वो हमें करना है तीन बार, दो से तीन बार, और बहुत पाँच पाँच मिनट हमें रखना है, फाइव फाइव मिनट। और आप देख सकते हो मैं कितनी देर तक आपको दिखा रही हूँ। ये दिखाने का मतलब यही है हम जिस जैसे तैसे हमें अप्लाई नहीं करना है, बहुत ही अच्छे से अप्लाई करना है। आप जितना अच्छे से अप्लाई करोगे ना इतने आपके बाल अच्छे होंगे। और फिर आपको क्या करना है कि एक कंघा लेना है बड़ा वाला, और सारे बालों में कंघा अच्छे से ले लेना है मतलब चला लेना है, बाल बहा देने हैं ऐसे, क्योंकि आप कंघा लगाओगे ना तो जहाँ पे आपके नहीं लगा है ना वहाँ पे भी लग जाएगा। और मैंने बहुत अच्छे से लगाया और थोड़ी बहुत जेल और बची ना तो मैंने सारी जेल ऊपर लगा दी। और रियली मैं बोलती हूँ, आज जब मैंने वॉश किए ना मेरे बाल, तब जब मेरे बाल मैंने वॉश किए ना मेरे उंगली उसके अंदर नहीं रह रही थी, मतलब मेरे बाल इतने अच्छे हो गए हैं। और जो हमारे बाल जो सफ़ेद हो चुके हैं उसका तो हम कुछ भी नहीं कर सकते, पर जो हमारे बाल बहुत अच्छे हैं हम उसके लिए तो बहुत सारा मतलब प्रोटीन के लिए कर सकते हैं। अब प्रोटीन में ऐसा है कि प्रोटीन हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हम कोई सा भी शैम्पू यूज़ कर लेते हैं, कौन सा भी ऑयल यूज़ कर लेते हैं, हमें वो पता नहीं होता है कि हमें कितने दिन ऑयल रखना है, कितने घंटे रखना है। पर मैं आपको सही बताऊँ तो आपको जब बाल धोने हैं उसके तीन घंटे पहले ही ऑयल डालना चाहिए और तुरंत ही हैंड वॉश कर लेना चाहिए, उससे आपके बाल बहुत ही अच्छे रहते हैं। आप देख सकते हो मैंने एक टवाल को गरम बाल्टी के अंदर गिला करके फिर मैंने इस तरह से बाँध दिया। पचास मिनट मेरी हो चुकी और मैंने मेरे फेवरेट शैम्पू से हैंड वॉश भी कर लिया। तो ये आप देख सकते हो मेरे बालों में साइन, जो कि मेरे बाल घुघरालू है तो वो खाली लगेंगे ऐसे, पर मेरे बालों में जो साइन है ना वो आप देख सकते हो। और इतने अच्छे बाल हो गए आज मुझे। और जब पता है आपको हमारे बाल बहुत ही सिल्की और शाइन हो जाते हैं तो हल्के हल्के से बाल हो जाते हैं, तो आज ऐसा लग रहा था एकदम हल्का। उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद रहेगा।